बुलेटिन की शुरुआत करने से पहले एक नजर इस बुलेटिन की अहम सुर्खियों पर। नवनिर्माण के दौरान दीवार गिरने से युवक की मौत, तीन गंभीर रूप से हुए घायल। प्रधानमंत्री आवास योजना के पात्रों को लगाने पड़ रहे हैं चक्कर, सात साल में कम से कम सात बार जमा कर चुके हैं फॉर्म। महिला के साथ एक व्यक्ति ने जबरन बलात्कार करने की की कोशिश, पीड़ित महिला ने किसी तरह से अपने आप को किया सुरक्षित। और अब खबरें विस्तार से। सबसे पहले बात करेंगे कासगंज की, जहां थाना ढोलना क्षेत्र के गांव रहमतपुर में माफी में दीवार गिरने से एक युवक की मौत हो गई और तीन गंभीर रूप से घायल हो गए। जानवर जिनके चारा खाने के लिए नाद बना रहे थे। चालीस वर्षीय नगला छत छता थाना ढोलना निवासी फूल सिंह गंभीर रूप से घायल हो गए। वहीं गांव वालों का कहना है कि एक सौ बारह नंबर पर कॉल किया और चार बजे मगर पुलिस काफी देर बाद आई। सभी मजदूरों का इलाज प्राइवेट चिकित्सालय में जारी है और मृतक अखिलेश का शव पोस्टमार्टम के लिए पुलिस ने पंचनामा कर भेज दिया। इस घटना से अखिलेश के परिवार में कोहराम मच गया और परिवार वालों का रो रो कर बुरा हाल है। तो वहीं कासगंज से खबर, जहां प्रधानमंत्री आवास योजना, जो कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की महत्वाकांक्षी योजना है, इस योजना की बदौलत केंद्र में मोदी की सरकार फिर से अस्तित्व में आई थी, लेकिन कासगंज जनपद के अधिकारी इस योजना को पलीता लगा रहे हैं। मामला कासगंज जनपद के सोरो शकूर क्षेत्र का है, जहां पर प्रधानमंत्री आवास योजना के पात्र सात वर्ष में लगभग सात बार ही योजना का लाभ लेने के लिए फॉर्म नगरपालिका में भर चुके हैं, लेकिन नगरपालिका इन लाभार्थियों की सुध लेती है और ना ही डूडा ऑफिस इन अभ्यर्थियों की ओर देखता है। इनमें कुछ लाभार्थी ऐसे हैं जिनके सर पर छत है और ना रहने के लिए त्रिपाल है, वहीं अपना जीवन गुजारने पर विवश है। इन पात्रों के जिलाधिकारियों से गुहार भी लगाई, जल्द से जल्द जो इस योजना लायक है उन्हें इस योजना का लाभ दिलाया जाए।
आपका नाम, कहाँ रहती हैं?
रामादेव। नाच की मंडी कटरा।
आपने ये जो प्रधानमंत्री आवासीय योजना में जो फार्म भरे जाते हैं, कितनी बार किसको दिए थे?
हमें दो तीन बार राजे को भी दिए थे हमने तो,
और
और राजे ही ले ले लहरा बारो क्या तो पहले को
तो अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई है।
ना ना मिली ना, कोई बात ही ना भाई कि मिले ना आए ना आए ना यूँ कतरा ही कि पंद्रह दिन बाद आ जाएंगे, बीस दिन बाद आ जाएंगे, जे कही उन्हें।
और किसी को दिया था अपना फार्म ये?
यही दई हमने राजे को ही दई और ये और का और का ना नहीं
अब तक कोई कार्रवाई नहीं हुई।
ना तो कोई ना भाई और ना।
खबर उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर से, जहां त्रिलोकपुर थाना क्षेत्र के चोरथरी गांव में एक महिला के साथ उसी गांव के एक व्यक्ति ने जबरन बलात्कार करने की कोशिश की। वहीं पीड़ित महिला ने किसी तरह से अपने आप को सुरक्षित किया। पीड़ित महिला इस मामले में तीन चार दिन दिनों से थाने के चक्कर काट रही थी, लेकिन इंस्पेक्टर रणधीर सिंह मिश्रा ने मुकदमा दर्ज न कर मामले को रफा दफा करने की फिराक में है। पीड़ित महिला ने सी ओ डुमरियागंज में प्रार्थना पत्र देकर न्याय की गुहार की। पीड़ित महिला का कहना है कि उसके परिवार को आरोपी से जान माल का खतरा भी है। वहीं जब मामला मीडिया में आया तो पुलिस ने आनन फानन में मुकदमा दर्ज कर अपर पुलिस अधीक्षक सुरेंद्र चंद्र रावत ने बताया कि मामले की जांच चल रही है।
हमारे साथ जो घटना हुआ, हम चार पहिए पे डेढ़ी में लेटे थे और जनार्दन पांडे आए, मेरा कपड़ा उपड़ा फाड़ने लगे, मेरे साथ बलात्कार करने की कोशिश की। फिर उसके बाद में मेरे घर पे कोई नहीं था और जब थाने पे गई मैं तो बोल रहे हैं कि यहाँ पे नहीं लिख जाएगा मुकदमा आपका और अपना बयान बदल दो, उसके बाद में जो कहोगी वो करने के तैयार। मैं कसम खाने को तैयार हो गई, लेकिन फिर भी नहीं लिख रहे हैं। बोल रहे हैं अपना बयान बदल दो, बोल रहे हैं घर भर को जान से ख़त्म करा देंगे यहाँ से सूरत से। और उसके बाद में हमारे साथ जो हुआ तो ठीक नहीं हुआ। मुझे न्याय चाहिए और कुछ नहीं चाहिए इसके अलावा। कि इंस्पेक्टर बोल रहे हैं नहीं लिख जाएगा मुकदमा, ये गलत है, नहीं लिख जाएगा। तो मैंने पूछे, मैंने कही जहाँ कहो ले चलो, कसम खाने को मैं तैयार हूँ, फिर भी नहीं लिख रहे हैं, मेरा मान ही नहीं रहे हैं बात। इंस्पेक्टर साहब ने बोले कि पैसा ले लो, रफा दफा कर दो, रहने दो। तीन चार दिन से दौड़ रहे हैं, कोई सुनवाई नहीं हो रहा है मेरा। हम न्याय मांग रहे हैं, लेकिन साहब कह रहे हैं नहीं, न्याय नहीं मिलेगी आपको।
सर, त्रिलोकपुर थाना क्षेत्र में चुरथरी गांव में किसी महिला के साथ दुष्कर्म हुआ है। सर, इस पर पुलिस ने अभी तक क्या क्या कार्रवाई की है?
एक प्रकरण संज्ञान में आया है, थाना क्षेत्र त्रिलोकपुर है, जहां पर एक महिला ने इस तरह की सूचना दिया कि उसके साथ जो है छेड़खानी हुई है और वो अपने जो सगे जेठ हैं उन्हीं के ऊपर आरोप लगाया है और इसकी जांच थाना त्रिलोकपुर द्वारा की जा रही है। अभी इस पर मुकदमा पंजीकृत कर लिया गया है। सभी बिंदुओं पे विवेचना की जा रही है, क्योंकि इनका जिस दिन की घटना बताई जा रही है उस दिन कुछ विवाद भी हुआ था। इनके सेप्टिक टैंक पे ट्रैक्टर को निकालने को लेकर के कुछ विवाद भी हुआ था। तो सभी पहलुओं की छानबीन की जा रही है, बहुत निष्पक्ष ढंग से इसमें कार्रवाई की जाएगी।
क्या ये पारिवारिक कलह का भी मामला हो सकता है?
ये अभी बहुत ही प्राथमिक स्तर है। हमारी विवेचना सभी पहलुओं को जोड़ेगी और इसमें अन्य जो इंडिपेंडेंट विटनेस हैं उनके भी हम लोग स्टेटमेंट रिकॉर्ड करेंगे और बिल्कुल निष्पक्ष कार्रवाई सिद्धार्थनगर पुलिस द्वारा की जाएगी।
खबर उत्तर प्रदेश के बिजनौर से, जब अपने ही अपनों के दुश्मन बन जाते हैं तो उस परिवार का चलना दुश्वार हो जाता है। बिजनौर में दो भाई बहन अपने ही परिवार के सदस्यों के खौफ के साए में जिंदगी जीने को मजबूर है, जो अपनी मां के हत्यारों को सजा दिलाने के लिए अधिकारियों के दफ्तर के चक्कर काट रहे हैं, लेकिन एक सप्ताह बीतने के बाद भी पुलिस हत्यारों तक नहीं पहुंच पाई। पीड़ित परिवार दर दर की ठोकरें खाने को मजबूर है। दरअसल ये पूरा मामला बिजनौर के धामपुर थाना क्षेत्र के गाँव हटाई शेख का है, जहां पर एक सप्ताह पूर्व एक बेरहम पति ने अपने भाई बहन के साथ मिलकर अपनी ही पत्नी की फांसी के फंदे पर लटका दिया। यह पूरी घटना मृतक के पुत्र एहताशम ने अपनी आंखों से देखी थी, जिसके बाद पीड़ित युवक ने घटना की तहरीर को पुलिस को दी थी, लेकिन इतना समय बीतने के बाद भी पुलिस आरोपियों को गिरफ्तार नहीं कर पाई।
क्या नाम है आपका?
मोहम्मद एहतिशाम,
कौन से गांव के रहने वाले हैं?
ग्राम हताई शेख।
क्या हुआ?
मेरे अम्मी को फांसी लगा के टंगा दिया।
किसने?
मेरे पापा ने, चाचा ने, चाची ने और फुप्पो ने।
ये आपने देखा है अपनी जंगले में से, तो उस वक्त में आपने क्या किया फिर?
मैंने देखा जंगले में से, मैंने रोल मचाई तो मेरे पास में मेरी बहन थी, एक छोटी और एक बड़ी।
हाँ हाँ, अच्छा, तो उस बात को लेकर के आपने तुम्हारी मम्मी को फांसी दी है, उस बात को लेकर आप किसी अधिकारी के पास गए हो?
गए थाने भी गए, एस पी ऑफिस भी गए, कुछ वो नहीं हो रहा
क्या कहा उन्होंने?
कि वो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट के आधार पर वो करेंगे और वो जो तहरीर दी है कि उसे चेंज करवा रहा है हमसे
हाँ, अच्छा, क्या कह रहे हैं वो?
कि यूँ लिख कि यूँ लिख दो कि खुद ने करा है, खुद मरी है, खुद ने फांसी खाई।
कहाँ की रहने वाली हो?
अताइश है।
क्या घटना आपके साथ हुई?
हमारे हमारे साथ ये घटना हुई, हमारी मम्मी को हर गला घोट के मार दिया चाचा ने, चाची ने, बुआ ने, पापा ने। चाचा का नाम है सुहैब, चाची का नाम चाची का नाम सोनी आसमा और बुआ का नाम रिहाना, पापा का नाम तुफैल अहमद। और फिर जब देखा तो फिर लटका रहे थे, फिर इतने में हम शोर मचा रहे तो फिर वे कमरे कमरा गेट खोल के भाग गए। हम कह रहे बचाओ बचाओ, तो हमसे यूँ गया जैसा इन्हें तेरी मम्मी के साथ करा तुम किसी से कहोगे तुम्हें भी ऐसे ही मार देंगे।
क्या आपने इसकी शिकायत पुलिस में की?
जिसमें करीब पाँच छः दिन हो गए, अभी तक कोई कार्रवाई नहीं हुई हमारे साथ।
क्या चाहते हैं आप लोग?
हम इंसाफ चाहते हैं, हमारी मम्मी को इंसाफ मिले।
बस हो।
खबर आगरा से, जहां पारस हॉस्पिटल पर पुलिस ने एक बड़ी कार्रवाई की। पारस हॉस्पिटल के डॉक्टर अरिंजा जैन के खिलाफ महामारी एक्ट में मुकदमा दर्ज किया गया। हॉस्पिटल को सील करने पहुंचे आला अधिकारी मरीजों को दूसरे हॉस्पिटल में शिफ्ट करने के बाद हॉस्पिटल पर सील करने की कार्रवाई की जाएगी। वहीं आगरा डी एम प्रभु एन सिंह ने बताया कि बाईस लोगों की मृत्यु की बात जो कि मॉक ड्रिल के द्वारा बताई जा रही है वह निराधार है, असत्य है। अस्पताल में ऑक्सीजन की कोई किल्लत नहीं थी और जांच करने के बाद दोषियों को सजा दिलवाने की भी बात कही।
खबर उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर से, जहां जिले के शोहरतगढ़ थाना क्षेत्र के जुड़ी कुइया गांव के पास खेत में एक बाईस वर्षीय युवक का शव संदिग्ध परिस्थितियों में सुबह देखे जाने पर सनसनी फैल गई। आनन फानन में इसकी जानकारी ग्रामीणों ने पुलिस को दी। पहुंची पुलिस ने शव का पंचनामा कर पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया। मामला सुबह का है, जब खेत की तरफ गए लोगों ने देखा कि एक युवक का शव खेत में पड़ा है। मृतक की शिनाख्त जुड़ी कुइया गांव के शिव कुमार यादव के रूप में हुई। मृतक के पिता का कहना है कि उसकी किसी से दुश्मनी नहीं है। आज मुझे पता चला कि बीते कल गांव एक लड़की को किसी लड़के के साथ आपत्तिजनक अवस्था में मृतक ने देख लिया था और उन दोनों को डांटा था। बीते शाम से मृतक गायब था। वहीं इस मामले में शोहरतगढ़ सी ओ का कहना है कि जुड़ी कुइया गांव में एक युवक का शव मिला है, जिसकी पहचान शिव कुमार यादव के रूप में हुई है। उत्तर प्रदेश के कुशीनगर से, जहां थाना हनुमानगंज क्षेत्र बोधी छपरा गांव में सोमवार की दोपहर मृतक जयप्रकाश का शव गांव आने के बाद परिजनों सहित गांव के सैकड़ों की संख्या में ग्रामीण गांव से सौ मीटर दूर हनुमानगंज थाने के गेट पर रखकर प्रदर्शन करने लगे। मौके पर उपस्थित हनुमानगंज पुलिस के जवानों और ग्रामीणों में तीखी नोकझोंक शुरू हो गई। नोकझोंक इतनी बढ़ गई कि रेलवे ट्रैक से पत्थर उठाकर चलने लगे। ग्रामीण युवा और महिलाएं समीप गांव के सैकड़ों की जनसंख्या में गांव के लोग दौड़ पड़े। मौके पर लगभग दो घंटे तक ग्रामीण और पुलिसों के बीच पुलिस के बीच पत्थरबाजी होती रही। वहीं जवाब में पुलिस के जवानों ने भी ईंट पत्थर चलाए। गांव से लेकर थाने तक सड़क रेलवे ट्रैक पर पीछे पत्थरों से भर गई। सूचना पाकर नेबुआ, नौरंगिया, कप्तानगंज, खड्डा सहित चार थानों की फोर्स घटनास्थल पर पहुंची। पुलिस क्षेत्र अधिकारी शिवाजी सिंह एस ओ खुडा पुलिस जवानों के साथ लेकर आगे बढ़ते हुए मृतक के नाते रिश्तेदारों सहित ग्रामीणों को समझाते रहे। मृतक के परिजनों की मांग थी कि आरोपी को फांसी की सजा व मृतक आश्रित को बीस लाख मुआवजा, मृतक की पत्नी आशा को पेंशन और संपत्ति में मृतक के द्वारा प्रताड़ित करने के जुर्म में कार्रवाई की मांग की जाए।
जनपद कुशीनगर के हनुमानगंज थाना क्षेत्रांतर्गत ग्राम बोधी छापर के रहने वाले जयप्रकाश सिंह और चंद्रभान सिंह, जो दोनों आपस में सगे भाई थे, इनके मध्य जमीन संबंधी डिस्प्यूट था। इसी डिस्प्यूट को लेकर के आज सायं दोनों के मध्य मारपीट की घटना हुई, जिसमें जयप्रकाश सिंह को काफ़ी चोटें आई हैं, जिसमें इनकी मृत्यु हो गई है। मृतक के परिजनों के द्वारा उक्त घटना के संबंध में थाने पर तहरीर दी गई है। उक्त तहरीर के आधार पर संबंधित धाराओं में आरोपियों के विरुद्ध अभियोग पंजीकृत किया जा चुका है। मृतक का शव पोस्टमार्टम हेतु पी एम हाउस भेजा जा चुका है।
एवं अन्य आवश्यक विधिक कार्रवाई।
आगरा से खबर, जिस देश में भगवान का दूसरा रूप कहे जाने वाले डॉक्टर का आया अमानवीय चेहरा सामने, जहां पिछले वर्ष दो हज़ार बीस में पारस हॉस्पिटल आगरा को कोविड उन्नीस गाइडलाइन की पालना न करने के चलते ब्लैक लिस्ट करवाया दिया गया था, लेकिन दो हज़ार इक्कीस में फिर से पारस हॉस्पिटल की सील खोल खोली गई और कोरोना के मरीजों का इलाज शुरू किया। वहीं पारस हॉस्पिटल के डॉक्टर अरिंजय जैन का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हुआ, जिसमें डॉक्टर अरिंजय जैन स्वयं अपने मुंह से कबूल करते हुए कहा कि कोविड उन्नीस के इलाज के दौरान ऑक्सीजन की कमी को देखते हुए डॉक्टर अरिंजय जैन ने अपने पारस हॉस्पिटल में मरीजों को मारने की मॉक ड्रिल करते हुए ऑक्सीजन की सप्लाई पांच मिनट के लिए बंद कर दी, जिससे वहां भर्ती बाईस मरीजों की ऑक्सीजन की कमी के कारण मृत्यु हो गई। उक्त घटना छब्बीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस की है, सात बजे की है, जहां डॉक्टर अरिंजय जैन ने अपने कर्मचारियों के साथ मिलकर बाईस निर्दोष मरीजों की मौत के गाल गले गले में समा गए। आठ जून दो हज़ार इक्कीस को कांग्रेस कमेटी राघवेंद्र मीनू, अजय कुमार चुल्लू समस्त कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने न्यू आगरा थाने का घेराव करते हुए डॉक्टर अरिंजय जैन की गिरफ्तारी की मांग की और मुकदमा दर्ज करवाया। वहीं डॉक्टर के पैसे का ऐसा अमानवीय चेहरा देखकर आगरा युवा अधिवक्ता संघ मैदान में आ गया और पारस हॉस्पिटल के डॉक्टर अरिंजय जैन के खिलाफ कार्रवाई की मांग करते हुए एस एस पी कार्यालय का ज्ञापन भी सौंपा।
थाना न्यू आगरा के पास एक हॉस्पिटल है, पारस हॉस्पिटल। जब हिंदुस्तान के अंदर पहली कोरोना की लहर आई थी, उस लहर में इस पारस हॉस्पिटल पे ये आरोप था कि आगरा मंडल के अंदर जितने मरीज हैं उसमें सत्तर परसेंट मरीज इस पारस हॉस्पिटल की लापरवाही की वजह से फैले, मरे और इस हॉस्पिटल को तत्काल सील कर दिया गया। पर सत्ता के संरक्षण के कारण इस बार फिर उसे कोविड सेंटर बना दिया गया और उसका कल ही एक वीडियो वायरल हुआ है जिसमें वो ये कह रहा है कि हमने पाँच मिनट के लिए मॉक ड्रिल की। मेडिकल इतिहास में मॉक ड्रिल का कोई शब्द नहीं है और उस मॉक ड्रिल में बाईस लोगों की तत्काल मौत हो गई। ऐसे अरिंजय जैन डॉक्टर को डॉक्टर कहलाने का कोई हक नहीं है। इसे तत्काल इसके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए, अरेस्ट होनी चाहिए और जांच करके इसके खिलाफ फांसी की सजा ही बनती, इसके अलावा कोई नहीं।
ऐसे मौत के सौदागर के पीछे किसका हाथ मानते हैं, प्रशासन का है या सफेद पोश का?
ये पूरी तरीके से प्रशासन शासन दोनों तरीके से लिप्त हैं। जब एक हॉस्पिटल पिछले कोरोना काल में जब सील हो गया तो इस इस बार किस आधार पे उसे कोविड सेंटर बनाया गया, ये बहुत ही बड़ा जांच का विषय है। इस अरिंजय जैन को फांसी होनी चाहिए, हॉस्पिटल बंद होना चाहिए और जो इसके पीछे षड्यंत्रकारी लोग हैं उनके सबके चेहरे नकाब सामने आने चाहिए कि सत...
आज क्या आश्वासन मिला इंस्पेक्टर ऑफ मिले?
हमने आज न्यू आगरा थाने में बड़े ही गांधीवादी तरीके से एफ I R की कॉपी दी है अगर ये दो दिन के अंदर जांच के बाद एफ I R नहीं करते हैं तो पूरे प्रदेश स्तर पर बड़ा आंदोलन होगा और ये भ्रष्टाचार, ये मौतों का सौदागर नहीं चलेगा।
मंडल अध्यक्ष युवा अधिवक्ता संघ। आज हमारे युवा अधिवक्ता संघ ने हमारे सभी साथियों के साथ हमारे संरक्षक श्री सुनील शर्मा जी, वरिष्ठ अधिवक्ता योगेश लवानिया जी, अरुण तेरिया जी के साथ योगेश सबके साथ मिलकर एक पारस हॉस्पिटल के विरुद्ध एक ज्ञापन दिया गया है, जिसमें हमने मांग की है डॉक्टर अरंजय जैन और उनके मेडिकल स्टाफ के विरुद्ध कार्रवाई हो। जो घटना छब्बीस अप्रैल की है, जो वीडियो सोशल मीडिया पे और सब जगह वायरल हो रहा है, वो एक गंभीर किस्म का अपराध उनके द्वारा कारित किया गया है, जिसमें उन्होंने स्पष्ट कहा है कि आ, मैंने मॉक ड्रिल की, मॉक ड्रिल की यानी मरीजों को मारने के उद्देश्य से वो मॉक ड्रिल की गई थी। और उस मॉक ड्रिल के बाद उन्होंने ये भी कहा है कि तत्काल प्रभाव से पाँच मिनट के अंदर बाईस लोगों की छटनी हो गई। तो इसका क्या आशय निकल के आता है आप सभी जानते हैं। और क्योंकि मामले में जिलाधिकारी महोदय ने भी न्यायिक जांच के आदेश किए हैं, तो हमें अभी अंदर से आश्वासन मिला है वरिष्ठ पुलिस अधीक्षक महोदय के यहाँ से कि जांच रिपोर्ट आने के बाद इसमें कार्रवाई की जाएगी।
सर क्या कहना चाहेंगे, क्योंकि पारस हॉस्पिटल का पहले से ही विवादों में रहा है और इस वाले प्रोटोकॉल, इस वाले जो कोरोना की लहर में उसमें फिर से डी एम की परमिशन बहाल किया गया था, शासन का इसमें सर क्या आप देखते हैं रोल?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए, पहले तो हम ये कहना चाहेंगे कि जो पिछले वर्ष भी ये ब्लैक लिस्टेड हुए थे और इनके खिलाफ मुकदमा लिखा गया था, तो ऐसे हॉस्पिटल को दोबारा से कोविड अस्पताल बनाना ही संदिग्धों के घेरे में आ जाता है। पता नहीं किसके माध्यम से और क्यों इस प्रकार की मेहरबानी उनके ऊपर की गई। और उन्हीं के ऊपर नहीं, हमने देखा कि इस कोविड काल में महामारी के समय में कई अस्पतालों के ऊपर एक तरीके से छत्र छाया सी दी गई, मनमाने तरीके से लोगों से कई अस्पतालों से ऑक्सीजन छीनी गई और कई अस्पतालों को ऑक्सीजन दे दी गई। तो ये सब गोलमाल होता रहा, लेकिन इसमें पिसा आम आदमी। तो एक अधिवक्ता होने के नाते, समाज का जागरूक नागरिक होने के नाते युवा अधिवक्ता संघ इस पर कठोर कार्रवाई की मांग करता है। यदि यहाँ से कार्रवाई नहीं होगी तो हम कोर्ट के माध्यम से इसमें मुकदमा पंजीकृत कराएंगे, लेकिन दोषियों को बख्शा नहीं जाएगा।
इंस्पेक्टर साहब मिले, क्या आश्वासन था, क्या है पूरा मामला?
देखिए, कांग्रेस समय समय पे ऐसी घटनाओं के प्रति अपनी जवाबदेही की जिम्मेदारी के लिए कार्य करती रही है। उसी के परिप्रेक्ष्य में आज पारस हॉस्पिटल के मैनेजिंग डायरेक्टर के खिलाफ मुकदमा दर्ज करने की जो ठोस आधार है, जिसका वीडियो है, उसके खिलाफ मुकदमा कायम होना चाहिए। और सबसे बड़ी बात यह, इसके खिलाफ तो मुकदमा पहले से ही कायम था। सत्ता के संरक्षण में ये हॉस्पिटल मौत बांट रहा है, जिसमें भारतीय जनता पार्टी के कई लोगों का हाथ है।
इसकी निष्पक्ष जांच हो और भारतीय जनता पार्टी के उन लोगों के खिलाफ भी कार्रवाई हो और उनकी सारी संपत्ति जब्त हो, जैसे माफियाओं की हो रही है इसे इसे भी मौत का माफिया घोषित करके कड़ी से कड़ी कार्रवाई इसके खिलाफ होनी चाहिए।
कांग्रेस पार्टी।
खबर बिहार के बेगूसराय से, जहां बिजली मिस्त्री के संदिग्ध स्थिति में एक लाश मिली, वहीं परिजनों ने हत्या का आरोप लगाया है। इस घटना के बाद परिजनों में कोहराम मच गया। घटना गढ़पुरा थाना क्षेत्र के लक्ष्मीपुर बोझा की है। मृतक की पहचान गढ़पुरा थाना क्षेत्र के मणिपुर निवासी बट्टू यादव का पैंतालीस वर्षीय पुत्र रामश्रेय यादव के रूप में हुई। मृतक के परिजनों ने बताया कि रात के लगभग नौ बजे बिजली ठीक करने के लिए बुलाया गया था, जिसके बाद रात में वापस नहीं लौटे। सुबह से ग्रामीणों के द्वारा सूचना मिली कि लक्ष्मीपुर बोझा के पास मृत अवस्था में पड़ा हुआ है। इसके बाद घटना की सूचना थाने को दी। परिजनों ने कहा कि हत्या कर शव को उस जगह फेंक दिया गया था।
रात को किसी के साथ बिजली रिपेयर करने के लिए निकले थे, जिसमें नहीं आने के बाद आदमी खोजबीन में लग गया और खोजबीन नहीं मिलने के बाद जो है सुबह में से करीब पाँच बजे बेजहा गांव का ग्रामीण कन्फर्म किए, जो आपका लाश यहाँ पड़ा हुआ है, वहाँ से बरामद हुआ बेजहा गांव से।
घर से कितनी दूरी के लगभग हुए?
दो किलोमीटर।
क्या लगता है, क्या
क्या मतलब उसमें अभी जो पोस्टमार्टम ने बताया, क्या लगता है उसे हल्का फुल्का खरोंच है उसके पास और ट्रांसफार्मर के निकट वो गिरे हुए थे।
किस चीज़ से जा रहे थे? क्या लगता है एक्सीडेंट है या क्या हत्या है?
नहीं, एक्सीडेंट नहीं है, हत्या है।
प्रथम दृष्टि में आपको क्या लगता है, क्या किसी दुश्मनी है, क्या है?
नहीं, अभी तक तो खुलासा नहीं हुआ है, अब आगे प्रक्रिया में जाएगा वो। पोस्टमार्टम के बाद में जो बिजली से मरा है या किसी ने हत्या किया है, वो तो उस समय पता चलेगा जब पोस्टमार्टम हो उस समय।
आप लोग को क्या लगता है?
क्या आप लोग मतलब
मतलब आप लोग को भी क्या लगता है?
डेड बॉडी को देख के क्या लगता है?
डेड बॉडी देखने हत्या लगता है।
अच्छा, क्या नाम हुआ आपका?
कमलाकांत यादव।
आप कौन है?
कौन?
आप कौन है मृतक के?
मृतक का ससुर, भाई का ससुर है। मैं।
ठीक है।
तो वहीं बिहार के बेगूसराय से ही खबर, जहां बेखौफ अपराधियों ने दिन दहाड़े हथियार के बल पर सीएस सीएसपी संचालक से चार लाख लूट की घटना को अंजाम दिया। जब इसका विरोध सीएससी संचालक ने किया तो उसे भी गोली मारकर घायल कर दिया। इस घटना के बाद उस जगह अफरा तफरी का माहौल उत्पन्न हो गया। घटना बीरपुर थाना क्षेत्र के लक्ष्मीपुर के नजदीक की है। घायल व्यक्ति की पहचान बीरपुर वार्ड ग्यारह निवासी राजेंद्र राय के पुत्र संजीत राय उर्फ लालो राय के रूप में हुई। खबर उत्तर प्रदेश के बिजनौर से, जहां चेकिंग के दौरान स्कॉर्पियो कार में सवार आधा दर्जन युवकों ने पुलिस को दौड़ाया। वहीं कार पर भाजपा, आपको बता दें, जनपद बिजनौर के थाना चांदपुरा क्षेत्र के कस्बा बाटा में पुलिस ने चेकिंग के दौरान स्कॉर्पियो कार को रोकना चाहा तो कार में सवार छह युवकों ने कार को दौड़ा दिया।
पुलिस ने कार का पीछा करते हुए गांव मिर्जापुर के पास कार सहित छह युवकों को गिरफ्तार किया। एस पी डॉक्टर धर्म सिंह ने बताया कि अलावलपुर के निवासी गुरु शर्मा को छेड़खा छेड़खानी के संबंध में सबक सिखाने के लिए शुभम राठी ने अपने पांच दोस्तों के साथ कार किराए पर ले लेकर जा रहा था। पुलिस ने चेकिंग के दौरान गिरफ्तार कर लिया। इन्होंने भाजपा का स्टिकर कार पर सुरक्षा की दृष्टि से लगाया था और युवकों सहित कार को हिरासत में ले लिया और अन्य विधि कार्रवाई करवाई जा रही है।
यह घटना थाना चांदपुर के बास्टा इलाके का छह तारीख का है। अलावलपुर के गोलू शर्मा को छेड़खानी के मामले में सबक सिखाने के लिए शुभम राठी ने अपने पांच दोस्तों के साथ गाड़ी किराए पर लेकर के गया था। पुलिस ने चेकिंग के दौरान पकड़ लिया, उसमें लाठी डंडे बरामद थे। इनको एक सौ इक्यावन में सभी को भेज दिया, गाड़ी को सीज कर दिया। गाड़ी किराए पर आई थी। बीजेपी का स्टिकर इसने अपने सुरक्षा की दृष्टि से लगाया था, उस पर भी कार्रवाई की जा रही है। दिल्ली नंबर की गाड़ी है, उसकी अलग से जांच पड़ताल की जा रही है।
खबर उत्तर प्रदेश के कन्नौज से, जहां एक दिन पहले पति की हत्या करने वाली पत्नी को पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। हत्यारी देर रात घर में अपना सामान लेने आई थी। इसी दौरान उसके पुत्र पुलिस को सूचना दी, जिससे पुलिस ने उसको गिरफ्तार कर लिया। कन्नौज के सदर कोतवाली क्षेत्र के रुदौली गांव निवासी बेचेलाल की हत्या उसकी पत्नी द्रौपदी ने कर दी थी। हत्या के बाद वह घर छोड़कर फरार हो गई थी। देर रात छिपकर घर में घुसी और भागने के लिए जरूरी सामान निकालने लगी। इस बीच उसके पुत्र ने पुलिस को मां के होने की सूचना दी और सूचना मिलते ही पुलिस ने बेचेलाल के घर पर छापा मारकर द्रौपदी को गिरफ्तार कर लिया।
जनपद कन्नौज के थाना कोतवाली के रुदौली गांव में सात बटे आठ की रात में एक महिला ने अपने पति की हत्या कर दी थी। जब इसमें महिला को गिरफ्तार कर लिया गया है और उससे जब पूछताछ की गई तो महिला ने बताया कि जो उसका पति था वो उसके चरित्र पर शक करता था और जिस वजह से इनके बीच में काफ़ी ज़्यादा विवाद होता था। जिस रात हत्या हुई उस रात दो बजे तक इनकी आपस में लड़ाई हुई। इसके पश्चात पति सो गया था। पत्नी का कहना है इसके पश्चात भी उसके मन का गुस्सा शांत नहीं हुआ था और जो बगल में फावड़ा पड़ा हुआ था उससे उसने अपने पति के ऊपर वार करके उसकी हत्या कर दी। इस संबंध में आला कत्ल को बरामद कर लिया गया है और जो महिला गिरफ्तार है वो इस पूरे घटनाक्रम को स्वीकार कर रही है। इस संबंध में और आगे छानबीन अभी लगातार हमारी जारी है और सभी साक्ष्यों को एकत्रित कर हम इसमें कार्रवाई कर रहे हैं।
अपने पति को क्यों मारा था?
हमने मारो तो जा बहुत दिन से मारते, कड़ेले कड़ेले मारते। अको भैया पहले मारते रो, घर में घुसी घुसी मारते तो बेटे ने मरवाते रहते तो अपना मारते तो अपना मारती तो तुम हाथ जोड़ते थे, पाँच हुए थे, कड़ेले कड़ेले सड़कन पर मारत जाए तो तुम जा कहते थे भैया हो तुम्हारे पास हमने दुख उठाए, तुम्हारी हमने सेवा करी, तुम्हारे जी लड़का बच्चा तुम हमसे जा कहते तो चाहे थाने में चल चाहे तहसील में, तुम्हारी मेरी आना ही है। तो हमने चलाओ तो कहा तो दो हम रिपोर्ट इनका चुके पुलिस वाले जाते छोड़ी देता है कह रहे छोड़ी देते बा के दहीना बा को दहीना खाते के खेती टपरिया हम कहीं उनके लौने लिख लिख दी और तुम्हें चौधरी तड़पाई तड़पाई मार डरे।
तो तुमने मार काहे दो उसे?
तो हमने मारो, हमें कहा कि मारे हमारे पर का कहा चौधरी तू मुसल्लन केरी मेरुआ है, तो चौधरी हजार नौ रखा तो चौधरी ऐसी आई वैसे हमें कहा मारे कड़ेले कड़ेले हमने कहा हमारे
कब मारो पति को तुमने अपने?
मारे थे बाबा दाम पूरी जिंदगी
तुमने तुमने कब फरुआ से?
तुमने अपने पति की हत्या कब करी है?
हमने हमें मारे हम तो हम जाए हम पर जाकर निकल जगह से तो निकल जगह से हमने अखान हमें हम तो जा ही रहते हैं तब हम पह, हमें पहले मारो फिर हमें यो ये मारो जो यो मारो जो तब हमने हमने पौरो मारो है,
अच्छा, कैसे मारो तुमने पति को? तुमने पति को कैसे मारो?
कब मारो है?
पौरो मारो हम्म दो दो ही मारो
कितने मारे? कितने? दो बार मारे। काहे मारे
मारे वो मैं मरवाऊती तो कड़ेले कड़े नंगो करके मारती तो वो मैं।
तुम्हें?
कानपुर देहात के पुलिस लाइन में महिला थाने की थाना अध्यक्ष की दबंगई सामने आई है। महिला पी आर डी कर्मियों से जबरन मजदूरी करवा रही है और उनका शोषण कर रही है। इस लाइन में संचालित महिला थाना की थाना अध्यक्ष द्वारा ड्यूटी पर आने वाली महिला पी आर डी कर्मियों से जबरदस्ती करवाई जा रही मजदूरी। वहीं थाना परिसर में निर्माण कार्य में भी काम चल रहा है। इस दौरान थाना अध्यक्ष द्वारा महिला पी आर डी कर्मियों से ईंट गिराने का काम भी करवाया जा रहा है। बिहार के बेगूसराय से, जहां बेगूसराय में बिहार राज, राज्य स्वास्थ्य संविदा कर्मी महासंघ बेगूसराय इकाई के द्वारा अपनी विभिन्न मांगों को लेकर सिविल सर्जन के समक्ष रोषपूर्ण प्रदर्शन सोमवार को किया। इसके पहले प्रदर्शनकारियों के द्वारा कर्मचारी संघ भवन में एक मार्च निकाला गया, जो विभिन्न चौक चौराहे होते हुए सिविल सर्जन कार्यालय पर समाप्त हुआ। प्रदर्शन की अध्यक्षता जिला अध्यक्ष जितेंद्र कुमार व जन स्वास्थ्य कर्मचारी संघ के जिला मंत्री लव कुमार सिंह के द्वारा किया गया। इनकी नाराजगी पिछले दिनों चेरिया बरियापुर प्रखंड के लेखा प्रबंधक व अनावश्यक रूप से पुलिस कार्रवाई व गलत बयान दर्ज करवाना व बिना विभागीय कार्रवाई के इस मामले दर्ज कराने को लेकर था।
निकाले हैं, क्या मांगे, मुख्य मांगे हैं आपकी?
बिहार संविदा चिकित्सा कर्मचारी संघ अपनी मांगों को लेकर आज यह प्रदर्शन निकाला है, जो कर्मचारी भवन से चलकर सिविल सर्जन ऑफिस तक आया है। हमारा कहना है जो बी सी एम सांभव पंकज कुमार को बिना कोई शो कॉज, बिना कोई नोटिस को उनको हटा दिया है, जो अन्यायपूर्ण है, जो न्यायोचित नहीं है, उसको वापस लिया जाए। और चेरिया बरियारपुर में ये क्या कहते हैं, सी जी एम का आदेश हुआ प्रभारी पर एफ I R करने के लिए, बेवजह फंसाने के लिए, अपने बचने के लिए और कर्मचारी को फंसाने के लिए उनको एफ I R किया गया। और क्या कहते हैं, जबरदस्ती दबिश करके पकड़ा गया है और लगातार चौबीस घंटा का आदेश है रखने का, और लगातार तीन दिन से पुलिस पुलिसिया कार्रवाई कर रही थी। और बार जबरदस्ती हमको तो ये उम्मीद है, बार जबरदस्ती उनसे कुछ न कुछ लिखवाया गया है, जिसके खिलाफ हम पूरा चिकित्सा संघ, संविदा कर्मचारी संघ ने आंदोलन किया और प्रदर्शन किया और सिविल सर्जन से मांग करने के लिए आए हैं, इनके समस्याओं का आप यथाशीघ्र दूर दूर करो। चिकित्सा संघ के जिला मंत्री लव कुमार सिंह ने कहा है जो यदि नहीं दूर हुआ तो पूरा चिकित्सा संघ, पूरा जिला का चिकित्सा संघ आंदोलन पर उतरेगी। इसके बावजूद भी समस्या का समाधान नहीं हुआ तो बिहार राज्य राजपत्रित कर्मचारी संघ महा जिला शाखा बेगूसराय भी पूरे जिले का कार्य को ठप करने के लिए, आंदोलन करने के लिए मजबूर होगी।
क्या आरोप है उन पर? आरोप ये था कि निगेटिव एंड पॉजिटिव रिपोर्ट की भी देने की बात सामने आई थी, क्या आपका कहना है इसमें? क्या
देखिए, निगेटिव पॉजिटिव का मामला है, वो डॉक्टर क्या कहते हैं करते हैं या प्रभारी करते हैं, वो उनसे रिलेटेड है। ये अकाउंटेंट का काम लेखापाल हमारे वो हैं, वो लेखापाल का ये काम नहीं है। ये साजिश रची गई है, साजिश रच करके फंसाने की कार्रवाई कर रही है। ये अनाप शनाप आरोप लगाया जा रहा है, निगेटिव है या पॉजिटिव है, रिपोर्ट डॉक्टर का होगा, ये होगा, उन पर सिग्नेचर होगा, तो हमारा कर्मचारी बीच में कहाँ से आ जाता है? ये मेरा कहना है।
क्या नाम हुआ?
एक बार एक ग्रुपिंग में थोड़ा सा हो जाइएगा।
किन मांगों को लेकर आप मार्च निकाले हैं?
हम लोग का मुख्यतः दो मांगे अभी जायज जायज रूप से <clears throat> सरकार ये यहाँ के जिला प्रशासन से हमारी दो मांगे हैं। सर्वप्रथम हमारे सांभू पर सांभू बी सी एम को सामुदायिक उत्प्रेरक के का, काम पर जो बी सी एम पंकज कुमार थे उनका टर्मिनेशन वापस लिया जाए और जो पुलिस पुलिसिया कार्रवाई के तहत बिना इंक्वायरी के, बिना कोई बिना कोई सबूत के हमारे अकाउंटेंट लेखापाल लाल मोहन कुमार की लाल मोहन कुमार को इज्जत के माने उनकी उनकी जो ये है उस पर उस साक्ष्य पर गहन अध्ययन करके उस बारे में उचित फैसला लिया जाए।
क्या
आज आप आए हैं सदर अस्पताल में, कि, किन मांग को लेकर और किन के साथ, किन के पास आए हैं?
ये हम सिविल सर्जन महोदय के पास अपना एक प्रतिवेदन देंगे और उनसे अनुरोध करेंगे कि वो हमारे भी पदाधिकारी हैं, हमारे भी गार्जियन हैं, हम पर भी जो अत्याचार हो रहा है, हम लोग रात दिन उन उनसे उनके आदेश से रात दिन एक करके कोरोना काल में हम लोग काम किए हैं और उनसे भी हमें न्याय का न्याय का आशा है और हम आशा करते हैं कि वो हमें अवश्य न्याय दिलाएंगे और हमारे साथियों के पक्ष में अपनी अपना अपना अपनी अपना ये सहयोग देंगे।
क्या नाम हुआ?
मेरा नाम आनंद ईश्वर, स्वास्थ्य प्रबंधक बीरपुर, जिला जिला मंत्री बिहार राज्य स्वास्थ्य संविदा कर्मी बेगूसराय शाखा।
क्या है आप? आज जो क्या मार्च निकाले, क्या मुख्य मांगे हैं आपकी?
मुख्य मांग है दो आदमी के प्रति जो कार्रवाई हुई है उस कार्रवाई को वापस लेना। बी सी एम सामो और अकाउंटेंट चेरिया बरियारपुर।
वहाँ तो निगेटिव या पॉजिटिव का मामला वहाँ पे आ रहा है।
चेरिया बरियारपुर में निगेटिव का पॉजिटिव रिपोर्ट देने का आया है, जो कि प्रभारी को रिपोर्ट देना पड़ता है, लेकिन अकाउंटेंट पे आरोप है तो गलत है, उसका जांच होना चाहिए, तभी कार्रवाई होनी चाहिए।
आज किनके यहाँ पर मांगे लेके आए हैं?
सी ए सर क्या सी ए सर क्या है?
क्या नाम हुआ आपका?
रश्मि B C S.
क्या हैं आप?
तो वहीं चांदपुर पुलिस को एक बड़ी सफलता मिली। मुखबिर की सूचना पर पंद्रह पंद्रह हजार के दो इनामी बदमाशों को गिरफ्तार किया। दोनों बदमाश मर्डर के मामले में फरार थे। बिजनौर के थाना चांदपुर क्षेत्र के गांव बसेड़ा में पांच अभियुक्तों ने उन्नीस मई को अध्यापक संजय गुजर को गोली मारकर मौत के घाट उतार दिया था। पुलिस ने हत्या के नामजद तीनों आरोपियों को तो पहले से ही पकड़कर जेल भेज दिया था। घटना के बाद ही दोनों आरोपी फरार चल रहे थे।
पंद्रह हजार के दो इनामी बदमाश जो हत्या से संबंधित हैं, इनकी गिरफ्तारी चांदपुर पुलिस ने किया है। उन्नीस मई को संजय नाम के एक व्यक्ति की गोली मारकर के हत्या कर दी गई थी बसेड़ा गांव चांदपुर का। तीन अभियुक्तों की गिरफ्तारी की जा चुकी थी। नामित शेष अभियुक्तों को गिरफ्तारी करने के लिए टीमें लगाई गई थी, नाम घोषित किया गया था। आज इन इनामी बदमाशों को गिरफ्तार करके जेल भेजा जा रहा है। हत्या में प्रयुक्त तमंचा भी बरामद कर लिया गया है।
तो वहीं बिजनौर से खबर, जहां मुखबिर की सूचना पर पुलिस ने एक मकान पर छापामारी करते हुए गौवंश काटते हुए पांच अभियुक्तों को गिरफ्तार किया। इनमें से एक साथ साथी भागने में कामयाब रहे, जिनके पुलिस द्वारा तलाश की जा रही है। सभी आरोपियों के खिलाफ संगीन मुकदमा पंजीकृत किया गया है। फरार आरोपियों को पकड़ने के लिए धामपुर सी ओ के नेतृत्व में दो टीमों को लगाया गया है।
थाना स्योहारा के सहसपुर में गोकशी की एक घटना कल शाम को हुई थी। उसमें बारह अभियुक्तों को नामजद किया गया था, मीट भी बरामद हुआ था। पांच अभियुक्तों को मौके से ही गिरफ्तार कर लिया गया। इस्लामुद्दीन, गयासुद्दीन, फहीम, सजाउद्दीन और वासिफ। सात अभियुक्तों की गिरफ्तारी शेष है। क्षेत्राधिकारी के नेतृत्व में दो टीमें लगाई गई हैं, शीघ्र ही गिरफ्तारी कर ली जाएगी। इनके खिलाफ गैंगस्टर एक्ट के तहत भी अभियोग पंजीकृत होगा। चौदह एक गैंगस्टर एक्ट के तहत इनकी संपत्तियों को जब्तीकरण एवं कुर्क करने की भी कार्रवाई कराई जाएगी।
इसी के साथ इस बुलेटिन में इतना ही। नमस्कार।